विद्युत कंपनियों के निजीकरण का विरोध शुरू हो चुका है। इंदौर मध्य प्रदेश विद्युत निजीकरण विरोधी संयुक्त मोर्चा ने संभागायुक्त कार्यालय में ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन में निजीकरण को रोकने के साथ ही अन्य मांगों को शामिल किया गया। देखें ये रिपोर्ट।
आपको बता दें कि मोर्चा ने निजीकरण रोकने के साथ ही आउटस्टेट कर्मियों की ठेकेदारी प्रथा समाप्त कर उनका कंपनी में संविलियन करने व संविदा कर्मियों के नियमितीकरण के मुद्दों को शामिल किया है। बताया जा रहा है कि केंद्र शासन ने सभी राज्यों को 20 सितंबर को स्टैंडर्ड बिडिंग डॉक्यूमेंट प्रेषित कर 32 सप्ताह में विद्युत वितरण कंपनियों के निजीकरण की प्रक्रिया पूर्ण करने के लिए राज्य शासन को निर्देश दिए थे। लेकिन मध्य प्रदेश विद्युत निजीकरण विरोधी संयुक्त मोर्चा का मानना है कि इससे न सिर्फ बिजली महंगी होगी बल्कि युवाओं को बेरोजगारी का सामना करना पड़ेगा। इसी संबंध में संभागायुक्त कार्यालय पर ज्ञापन सौंपा गया।
जिसके तहत 32 सप्ताह के अंदर विद्युत कंपनियों के निजीकरण करने के निर्देश दिए गए हैं। इसी परिप्रेक्ष्य में आज 26 नवंबर 2020 को संपूर्ण भारत के विद्युत कंपनियों में कार्यरत 15 लाख बिजली के कामगार एवं इंजीनियर आंदोलन रत हैं और इसी परिप्रेक्ष्य में इंदौर में भी हमारे द्वारा माननीय आयुक्त महोदय के माध्यम से माननीय मुख्यमंत्री शिवराज सिंह जी चौहान को संबोधित ज्ञापन हमने प्रेषित किया है। हम चाहते हैं कि बिजली की कंपनियों का निजीकरण नहीं किया जाए। जहां पश्चिम क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी इंदौर की बात है, यह कंपनी प्रॉफिट अर्निंग कंपनी है और गत वर्ष इन्होंने नौ सौ बानवे करोड़ का प्रॉफिट कमाया है। ऐसी दशा में जबकि उपभोक्ता सेवाओं में भी सुधार हो रहा है तो इसके निजीकरण की कोई आवश्यकता नहीं है। रही बात दो अन्य कंपनियों की, तो यदि व्यवस्था में सुधार किया जाता है तो निश्चित तौर पर ये कंपनियां भी प्रॉफिट अर्न करने लगेगी। अतः सारे बिजली के संगठनों ने मिलकर के मध्य प्रदेश विद्युत निजीकरण विरोधी संयुक्त मोर्चा का गठन किया है। हम अभी माननीय मुख्यमंत्री जी का ध्यानाकर्षण चाहते हैं। यदि इसके बाद भी हमारी मांगों का निराकरण नहीं होगा तो निश्चित तौर पर आंदोलन कर दिया जाए।
कुल मिलाकर विद्युत कंपनियों के निजीकरण का विरोध शुरू तो हो ही चुका है। अगर उनकी मांगों पर ध्यान नहीं दिया जाएगा तो आंदोलन की भी चेतावनी मोर्चा के पदाधिकारियों ने दी है। Bureau report, MP news, Indore.